सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाएए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का सवागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं विजनिंग के अंदर ब्लड रिलेशन के बारे में दोस्तो ब्लड रिलेशन में से एक कोश्चन डेफिनेटली हर बार आता है तो इसके बारे में हमें पता होना बहुत जरूरी है और दोस्तो अगर आप ध्यान से करोगे तो ये जो अपना देखना और ध्यान से देखना ताकि आपको अच्छे से समझ में आसके तो चलिए दोस्तों हम जानते हैं दोस्तों सबसे पहले मापको यहाँ पर बता दू कि हमारे लिए old paper करना हद से ज्यादा important है आपको आप चाहे paper first की बात कर लो है paper second की दोनों के दोनों paper हमारे लिए करना बहुत जरूरी है इनके old paper कीजिए अगर आपको net plus ज्यारफ लेना है तो और अभी हम आपको दिखाऊंगा कि यह कितने ज्यादा important है तो चलिए हम शुरूआत करते हैं देखे दोस्तों यह हमरा जुलाई 2018 का question paper है जो re exam हुआ था दोबारा exam हुआ थ कुछ लोगों का हुआ था अगर आपको पता हो थो तो उसके अंदर यह question आया था दोस्तों यह question आप देखी यहाँ पर परसंचिने के स्थान पर दिये गए कूट में से सुमचित विकल्प को चुनिये यह इन्होंने दिया है गाए दूद मदुमक्खी सैद सिकसक इसमें ह बाया है यह मापको दिखा देता हूँ चलिए यह देखे दोस्तों यह हमारा जून दोहजार तेरा का question पेपर है और इसके अंदर बिलकुल सेम डिटो कोपी यह question आ गया देखिए इसमें मदुमक्खी सैद गाए दूद और सिकसक दिया हुआ उसमें क्या था कि यह जो अंसर बिलकुल रसानी से दे सकता है तो दोस्तों यहां से आप देख सकते कि हमारे लिए old paper करना कितना ज्यादा जरूरी है और इसके अलावा भी दोस्तों मैंने वीडियो काफी बनाई हुई है जिसके अंदर मैंने बताया है कि जुलाई 2018 में कितने question repeat हुए थे करीब 18 question ऐ repeat हुए थे तो दोस्तों हमारे लिए paper first और second old paper करना बहुत ज्यादा जरूरी है और दोस्तों यहां पर हम आपको बता दो कि हमने paper first से related separate topic wise PDF बना रखिये जैसे research के आज तक जो question आए वो अलग है communication के अलग है reasoning के अलग है इस तरह से सभी topic के हमने बना रखिये paper first की और उनको analyze करके आप असानी से पता कर सकते कि कौन से question बार बार repeat हो रहे हैं और किस तरह की question आते हैं दोस्तों अगर आप उस तरह से अपनी त्यारी करते हो तो मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं कि आपका net plus jrf होने की बहुत ज्यादा chances है तो चलिए दोस्तों अब हम बात करत हैं आज के questions के बारे में करते हैं blood relation के बारे में दोस्तों वैसे तो blood relation के question करना असान होता लेकिन काफी बार हम confuse हो जाते हैं तो अगर आप कुछ step को ध्यान में रखोगे कुछ tips को ध्यान में रखोगे तो आपको किसी भी तरह का कोई confusion नहीं होगा तो चलिए हम आपको कुल असानी से question कर सकते हैं दोस्तों सबसे पहले तो देखी हमें question के अंतर एक लड़का या लड़की और तो बोढ़ा बोजूर भी इस तरह से कुछ दिया हुआ होता है तो हमें क्या करना कि अगर कोई male है तो उसके सामने plus का निशान लिखेंगे और अगर कोई female है तो उस एस माइनस इस तरह से लिखेंगे कोई भी हम नाम दे सकते हैं जैसे asprq जो भी हमें देना है बस पलस और माइनस का हमें ध्यान में रखना है और आगे आता है दोस्तों टिप्स नमबर टू इसके अंदर क्या होता कि अगर हमारा same level है जैसे कि बाई बहन है या कोई चाचा क लड़का है या पती-पतनी है दोस्त है तो उसके अंदर हम इस तरह से डिनोट करेंगे उससे ठीक है और तीसरे नमबर पे आता है दोस्तों अगर हमसे एक स्टैप ऊपर कोई रिष्टा है हमारा जैसे कि हमारे पापा होगे हमारे चाचा होगे या इस तरह से कोई भी हो ग है तो इसमें हम इस तरह का पोजिशन इस तरह की पोजिशन हम बनाएंगे तो दोस्तों अब हम इसके उपर कोईशन करके देखते हैं कि किस तरह से हमारे कोईशन बिलकुल असानी से हो सकते हैं दोस्तों हम बात करते हैं जुलाई 2018 के कोईशन पेपर से ही ठीक है अब इसमे देखिए दोस्तों यह हमारा question number 24 है एक महिला ने अपने पती से राकेस का प्रिचे कराते हुए कहा अब दोस्तों हमें यहाँ पे एक एक लाइन को लेके चलना है थोड़ी थोड़ी लाइन को लेके चलना है ताकि हमें असानी से सहमज में आसके यह देखिए दोस्तों यहाँ अपने पती से राकेस का प्रिचे कराते हुए अपने पती यह इसका husband हो गया ठीक है और राकेस का प्रिचे यह देखिए यह राकेस है यह महिला है अपने पती से राकेस का प्रिचे करवा रही है तो अब हम आगे देखते कि आगे question में क्या कहा है इसके भाई के पिता अब याँ पर दोस्तों हम एक एक जो स्टेप पर हम को बड़े ध्यान से करना अब देखिए रा कैसे लिख दिया फिर आगे भाइ लिख दिया इन द온ों के सामने पलस पलस लगा दिया तो हमें पता से लगा कि ये मेल है और फिर हमने ये इस तरह से लिख दिया इस तरह से होरीजेंटल लिख दिया होरीजेंटल साइन दे दिया इस से क्या पता से लगा कि इन दोनों का लेवल सेम है और इसके भाई के पिता पिता को हमने यहां पे लिख दिया इतना मेरे दादा के इकलोते पुत्र यानि कि जो महिला है उसके दादा के इकलोते पुत्र क्या होगे यह होगे यानि कि महिला के जो पिता है वो उसके दादा के इकलोते पुत्र होगे यहां पे आगी और यह क्या कहरा कि इसके भाई के पिता यानि कि राकिस के भाई के पिता यह ह एक ही परसन है एक ही आदमी है यह दोनों के दोनों ठीक है है यहां से हमें पता चल रहा है तो दोस्तों यहां से क्या होगा कि अब देखिए दादा का बीटा क्या होता है अपना और इस ने कहा है कि एकलोते पुत्र एकलोते पुत्र का मतलब क्या हुआ उसका बाप यानि कि जो महिला है उसका पिता और राकिस का भाई है उसका पिता ये दोनों के दोनों एक ही आदमी है तो क्या हुआ इसका मतलब कि जो महिला है राकिस है और ये राकिस का भाई है ये तीनों के तीनों आपस में भा तो दोस्तों यहां से देख सकते हैं कि जो महिला है वो राकिस की क्या लगती है बहन लगती है तो इस तरह से यहां पर हम बिल्कुल असानी से कोशन कर सकते हैं और दोस्तों आप इस वीडियो को रोक के देख लेना आसानी से ग्राफ आपको समझ में आ जाएगा और अगर राकिस का दोस्त है तो सबसे पहले हम अजे और राकिस का रिलेशन इस तरह से लिख लेंगे एक बुजर्ग की और इसारा करते हुए अजे ने राकिस से पूछा वह कौन है यानि कि अजे ने राकिस से पूछा एक बुजर्ग की और इसारा करते हुए कि वह कौन है यानि कि ये बुजर्ग है इसके और इसारा करते हुए अजे ने राकेस से पूछा कि ये कौन है ठीक है आगे देखते है राकेस ने कहा अब देखो राकेस बता रहा है ये जो राकेस है ये बता रहा है कि उसका बेटा मेरे बेटे का चाचा है यानि कि उसका बेटा बुजर्ग का बे देखिए इन दोनों को पढढ़िये आपको ये पूरा का पूरा गराफ बिलकुल समझ में आ जाएगा. अब देखिए दोस्तों आगे हम देखते हैं की यह देखिए इसने कहाए कि मेरे बेटे का चाचा, यानि वो होता है बाप होता है और यहां पे देखिए दोस्तों हमें पता चल रहा है कि राकिस के बेटे का चाचा हो गया यह ठीक है और जो अपने बेटे का चाचा जो होता है वो अपना क्या होगा अपना भाई हो जाएगा और अपने भाई का जो पिता होता है वो अपना भी पिता होता है तो यहां से अपना अंसर क्या जाएगा दोस्तो यह फादर आ जाएगा यहां से आप देख सकते हैं तो दोस्तो इस ग्राफ को आप अच्छे से देखना आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा और दोस्तो एक चीज और यहां पे ध्यान देने वाली है कि हमने पलस और माइनस कहीं भी नहीं लगाया तो दोस्तो पलस माइनस का यूज हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि इसके अंदर सभी के सभी मेल की बात हो रही है कहीं भी female का जिक्र नहीं है तो इसलिए हमने plus minus का जो trick है वो यहां पे हमने नहीं लगाई अब यह देखे दोस्तों हमारे पास अगला question है इसमें कहा है कि C और D बहने हैं तो सबसे पहले हमने C और D का relation यहां पे इस तरह से लिखे लिया C और D दो बहने हैं उसके बाद में A और B भाई है उसके बाद में हमने A और B दोनों का लिख लिया A और B दोनों भाई है और इनके सामने plus plus निसान लगा दिया अब देखिए E जो है A का पुत्र है E जो है A का पुत्र इस तरह से हमने लिख लिया जो यह E है A का बेटा है इस तरह से हमने लिख लिया अब देखिए और D का भाई है यानि कि A का तो पुत्र है और D का भाई है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरह से हमने यह लिख दिया और यहाँ पे हमने ब्रदर लिख दिया अब देखते हैं कि B का C से क्या संबंद है यानि कि जो relation D का B के साथ होगा वही C का B के साथ होगा अब हम देखते कि D का B के साथ क्या relation है अब देखें यहां से हमने जब graph draw किया था तो उसमें पता चला कि जो D है वो E की बहन है यहां से हमें पता चल रहा है ठीक है और जो E है E जो है A का बेटा है तो क्या हुआ कि जो D है वो A की बेटी हो गई यहां से आपको पता चल रहा है क्योंकि अब इसमें देखें दोस्तों E जो है A का बेटा है ठीक है और जो E है D का भाई है तो क्या हुआ कि जो D है D A की बेटी हो गई यहां से हमें पता चल रहा है ठीक है और A जो है B का भाई है यानि कि अब क्या होगा यहां से हमारा क्या निकल के आ रहा है कि जो B है वो D का क्या हो जाएगा चाचा हो जाएगा यानि कि यहां से हमें क्या पता चल रहा है कि D और B का क्या संबन्ध है चाचा का रिलेशन है इस हुए वो अच्छे से कर सकते हैं यह सभी हमने ब्लड रिलेशन के देर के हैं तो यह पीडियो आप डाउनलोड कर लेना यह पीडियो बिल्कुल फरी इसकी कोई कोश्ट नहीं है और यह कोशन करोगे तो आपको सभी कोशन करने आ जाएंगे बिल्कुल असानी से फिर आने वा प्रण जरूर दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियोज को साने से देख सके हैं थैंक्यू दोस्तों